Hey guys, welcome back to a new video Realme 3 Pro की यूसर बहुत ज़्यादा बेट करें थे कब उनके डिवाइस में Realme UI 2.0 और Android 11 का जो अपडेट है वो देखने को मिलेगा लेकिन फाइनली Realme ने आज Realme UI 2.0 के Early Access के जो फॉर्म से वो रोल आउट किये थे और रोल आउट करने के बाद जिन लोगों के फॉर्म एपडेट है वो देखने को मिल गया तो इस वीडियो में लोग F.01 की अपडेट के वायरे में बात करेंगे कौन-कौन से फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे और सब को ये अपडेट कब तक देखने को मिलेगा अपडेट करने के वाद चेंज लोग की तो यहां पर चेंज लोग में आपको बहुत सारे फीचर्स जो है वो रियल मी ने एड़ किया है मैं इसके स्कीन शॉट अपने टेल गाम रूप में शेयर कर दूँगा आप लोग जाकर के इसके पूरे चेंज लोग को बहां पर रीड कर सकते हो अब बात की जाए फीचर्स की तो सबसे वाला फीचर्स आपको सैटिंग में देखने को मिलेगा वो रहा परस्नलाजेशन का सिम्पली से आपको यहां पर अपने वालफन को कस्टमाइज करने की ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं थीम्स, वापेबर, आइकन स्टाइल, एप लेयाउट, कलर्स, फॉन, नोटिफकेशन, डॉरर, आप लोग थीम्स, वापेबर को भी चेंज कर सकते हो और यहां पर आपको realme UI 2.0 को जो नए वापेपर हैं 3 या 4 वो यहां पर realme ने add कर दिया है तो finally यह सब को देखने को मिलेंगे और live वापेपर में कोई भी वापेपर यहां पर realme ने add नहीं किया है और themes के section में आपको सिर्फ दो ही themes जो है वो default देखने को मिलती है दोस्तों अगला features आपको display के section में देखने को मिला वो रहा dark mode का अगर आप लोग dark mode को enable करते हो तो यहां पर आपको dark mode की settings के अंदर तीन टैप का dark mode देखने को मिल जाएगा enhanced medium gentry जिसको आप लोग अपने हिसाब से customize कर सकते हो तो आपको third party icon याई third party application में भी यह support करने लगेगा तो आप लोग इसको अपने हिसाब से adjust कर सकते हो जिस type का dark mode आपको अपने हिसाब से अच्छा लगे अब दोस्तों अगले main feature की बात करें तो वह आपको देखने को मिलेगा convenience tool के अंदर यहाँ पर आपको navigation के section में real me ने guest tutorial का features add कर दिया है इसके साथ आपको screenshot का जो नया APK है वो यहाँ पर देखने को मिलता है features तो कोई add नहीं हुआ लेकिन यह आपको smooth देखने को मिलेगा और इसकी जो lagging इशुता वो भी fix कर दिया है screen recording में आपको यहाँ पर 60 IPS का support जो है वो भी देखने को मिलता है आप लोग इसको enable करके use भी करोगे gaming recording करने में तो आपको काफी अची game recording यहाँ पर देखने को मिलेगी इसके जाथ यहाँ पर आपको quick return bubble का support भी देखने को मिलेगा और यह एक Indian version है जहाँ पर आपको बहुत सारी गेम्स की support देखने को मिल जाती है like PUBG, COD, Battlegon, Mobile, India जो आप लोग खेलते होंगे आपको quick return bubble में जाकर करके उस game को simply से add करना है smart sidebar में आपको features यहाँ पर नया add हुआ है वो रहा आपका recent applications का है निकि आप लोग अपनी recent applications को smart sidebar में भी add कर सकते हो दोस्तों बात किजाए battery की तो battery के regarding में अभी कोई भी comment नहीं कर सकता क्योंकि यह एक beta update है और इसमें आपको काफी ज्यादा bugs देखने को मिलेंगे और bugs के बदा से इसमें आपको battery draining भी देखने को मिलेगी वेट किजिए जब second या third update आएगा तो battery regarding आपको दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि first update है इसमें आपको bugs मिलेंगे तो battery जो है आपकी 110% draining आपको देखने को मिलेगी आप दोस्तों बात करें अगले feature की तो वह आपको देखने को मिलेगा user and account में यहाँ पर आपको multiple users क आपको add करने का options भी realme ने provide करवा दिया है so finally यह features भी आपको realme 3 pro के ftor 01 के update में देखने को मिल गया है तो बात करें अगले features की तो वह आपको देखने को मिलेगा realme lab के अंदर और वह features रहा sleep capsule का यहां पर अगर आप लोग अच्छे से read करें तो यह जो भी features आपको realme lab के अं क्योंकि इसमें आपको realme के official dollar और official message APK है भई देखने को मिलती है इनमें आपको call recording का issue है announcement का वो देखने को नहीं मिलता बात की जाए अंत्तू benchmark score की तो मैंने realme UI 2.0 का update करने के बाद अंत्तू benchmark का score का test किया तो score आपको देखने को मिला 2,16,691 लिटरली पहले से काफी अच तो बात हो गई features की जो नए-ने features आपको realme 3 pro के realme UI 2.0 के f.01 के update में देखने को मिले थे अब main बात आती है system applications के update की क्योंकि आपको realme and open device में कोई भी option settings के अंदर देखने को नहीं मिलता कि आप लोग अपनी system applications को update करें तो आपको कहां पर system applications के जो updates हैं वो देखने को मिलेंगे तो नीचे description में मैंने realme system app operator telegram group का link दिया होगा आप लोगों ने जाकर के इस group को join कर लेना है यहां पर आपको सबसे वेले realme and open device की जितने भी system AP के हैं उनके updates देखने को मिल जाते हैं चाहे theme store phone manager screen record यानि कि जो भी system application आपको देखने को मिलेगी उसका updates आपको सबसे वेले इसी group में देखने को मिलेगा so आप लोग जाकर के इस group को join कर सकते हो link आपको नीचे description में देखने को मिलेगा so finally दोस्तों इतना इस video में मैं मिलूंगा आपको अपनी next video में तब तक है लिए bye bye take care